अब बताईए जो हमारा कमिटमेंट था रोजगा देने का नौकरी देने का वो सिल्सिला जो राज़े परिसद की बैठक थी और इस पैठक में आज तरेश्पी आदम ने कहा है कि करीब डेढ़ लाख पद स्वास्त विभाग में खाली है नौकरी देने का जो सिल्सिला है जो हमने प्रण लिया है उसकी शुरुआत हमने कल से कर दी है तरेश्पी आदम ने इस बात को कहते हुए कहा कि हर विभाग को यह निर्देशित किया गया है कि जिस विभाग में जितने भी पद खाली है सभी पदों को भरा जाएगा तरिश्वी आदम ने असपस रूप से कहा है कि हमारा जो विभाग है स्वास्थ विभाग उसमें से कई जगों पर वेकेंसी निकाला गया है और लगभग डेड़ लाख वेकेंसी जो खाली है हमारे उनका जो विभाग है स्वास्थ विभाग उसमें करीब डेड़ लाख लगतार बिहार में नौकरी देने का सलसिला अब शुरू हो चुका है कल नियुक्ति पत्र बाटा गया और अब स्वास विभाग में जो है उन्होंने यह एलान किया कि लगभग डेढ़ लाख पद उनके विभाग में खाली है डेढ़ लाख पदों पर नौकरी हम अपने के गोरिया जिका, हम लोग लगाते हैं करपूरी जी का लगाते हैं म अम्रे्जगं जीड़ाग लगाते हैं खमने कीलिक्तर बात्र बन उनके का सब है गभी कोई करिक्रां हो, तो आगे से गवीड जी ने अ कि आपको करना क्या है तो उसमें हम बार बार लें कहते हैं एक बंग गते रहे हैं अभी सब लोग सरकार में हम लोग आई हैं अभी तो चालीशी दिन हुआ है अब बताइए जो हमारा कमिटमेंट था रोजगा देने का नौकरी देने का वो चिल्सिदा के रहे हैं शुरू अब लोगों के कर दिये है और हाज भी लगता हर्ट डिपार्टमेंट वाइस समीच्छा की जानी है और यही कहा जारा कि जितने रिक्ष्पदे हैं उसको घड़ा जाए और हर्ट विवाग में हुआ है हमारे स्वास में वाज में लाग हम देर लाग हम लोग जो है टॉपी रोजगा देने का काम करें ताम समझे यह हर्ट पाफू रिष्टान में कर लोगे हर्ट बैठाग हर्ट डेमिदिक में दिखेगा सब